ओम शांति। अब हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं 25 सितंबर की ईश्वर वरदान की। आई होप आपको कल के वरदान की रिकॉर्डिंग मिल चुकी होगी और उसमें आपको पता चल गया होगा कि फर्स्ट अक्टूबर को एक बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट हो रहा है जो कि सिर्फ एक घंटे के लिए होगा। अगर बहुत क्वेश्चंस होंगे तो वो डेढ़ घंटे तक भी चला जाएगा, लेकिन हाँ, हम सब मिल रहे हैं और वो सब कौन है, वो है आपके व्हाट्सएप ग्रुप में जिन लोगों ने ऑलरेडी मुझे व्हाट्सएप कर दिया, उनको मैंने गूगल फॉर्म दिया है और वो इस ग्रुप में आ चुके हैं जिनको कि जूम लिंक दिया जाएगा one to one and half hour sessions के लिए। आप भी ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ पे हम माइंड कैसे काम करता है हमारा, साथ ही साथ हम कौन हैं, हमारी ट्रू आइडेंटिटी क्या है और हम फियर और एंग्जाइटी को कैसे ओवरकम करें, उसके बारे में चर्चा होगी। और अब बात करते हैं परमात्मा के ज्ञान की। परमात्मा ने आज के वरदान में कहा है कि परखने की शक्ति द्वारा परखो कि क्या सही क्या गलत है, कौन सही कौन गलत नहीं, क्या सही क्या गलत, इंसान नहीं, क्या सही क्या गलत है, मुझे क्या सोचना है, मुझे क्या नहीं सोचना है, मुझे औरों के बारे में नहीं सोचना, मुझे व्यर्थ संकल्प नहीं करना है। करें कैसे उसको देखते हैं। परमात्मा कहते हैं परखने की शक्ति द्वारा कुसंग, कुसंग वह व्यर्थ संग से बचने वाले शक्तिशाली आत्मा भवा। हमारा जो संग होता है उसका हमारे ऊपर रंग लगता है, वैसे ही हमारी, जैसे हमारे लोग हमारे साथ में होते हैं वैसे हम बन जाते हैं और उसका हमें बहुत असर पड़ता है। हमारे रिलेशनशिप्स में, हमारी साइकी के ऊपर, हमारी साइकोलॉजी के ऊपर, हमारी हेल्थ के ऊपर, बहुत चीज़ों के ऊपर असर पड़ता है उसका, इवन फाइनेंशियली। तो परमात्मा कहते हैं कई बच्चे कुसंग अर्थात बुरे संग से तो बच जाते हैं लेकिन व्यर्थ संग से प्रभावित हो जाते हैं। अच्छा उसने ऐसे कर दिया, अच्छा उसके बारे में ऐसे हुआ, अच्छा उसने ये कहा, उसने फिर ये लड़ाई करी, उसने ये गाली दी, उसने ये कहा। वेस्ट, व्यर्थ समय waste, energy waste, focus waste. परमात्मा को याद करना, MEDITATION करने की जगह हम क्या कर रहे हैं, व्यर्थ बातें कर रहे हैं, चटपटी बातें ना। परमात्मा फिर कहते हैं क्योंकि व्यर्थ बातें रमणीक और बाहर से आकर्षित करने वाली होती हैं, चटपटी हो बाहर से बड़ी रंगी चंगी होती हैं। वहाँ अच्छा उसके जीवन में ऐसा हो रहा है, उसने ऐसे चीज करी, अच्छा वो जेल में चला गया, अच्छा उसके पास ये हो गया, उसके साथ में ये हो गया। परमात्मा कहते हैं स्टॉप होती हैं। इसलिए बाप दादा की शिक्षा है ना व्यर्थ सुनो ना व्यर्थ बोलो। कोई आपको सुना रहा भी हो इसके जीवन में ये हो गया, नॉट इंटरेस्टेड। कोई ना व्यर्थ बोलो, ना किसी और को वो बातें जाके फिर सुना दो, चाइनीज उस पर। ना व्यर्थ करो, ना व्यर्थ देखो, ना व्यर्थ सोचो, बिकॉज सोच ही कर्म है। ऐसे शक्तिशाली बनो जो बाप के सिवाय और कोई भी संग का रंग प्रभावित न करे। परमात्मा का ही संग सबसे प्योर संग है, उन्हीं से मुझे संग रखना है, उन्हीं की बातें सुननी है, उन्हीं से बातें करनी है। परखने की शक्ति द्वारा खराब व व्यर्थ संग को पहले से ही परख कर, है ना, जजमेंट की पावर होनी चाहिए ना। परखना मतलब जजमेंट करना कि नहीं भैया ये इंसान मुझे कुछ गलत सुनाने वाला है, इस इंसान की ये बातें मुझे गलत लग रही हैं, कि ये सुननी नहीं मुझे, इससे मेरे को आस्ते से कोई ना कोई बहाना मार के निकल जाना है, दूर हो जाना है। व्यर्थ संग को पहले से ही परख कर परिवर्तन कर दो, तब कहेंगे शक्तिशाली आत्मा। या तो आप उसको परिवर्तन कर दो कि भैया ऐसी बातें नहीं करें तो आप भी सुखी मैं भी सुखी, या तो फिर उस जगह से आप चले जाओ। दो चॉइसेस आपके पास में, एक्चुअली तीन चॉइसेस आपके पास में। उस व्यक्ति से मिलो ही मत। सेकेंड चीज, अगर मिलना पड़ जाता है किसी कारण से, हो सकता है रिश्तेदार हो, तो सुनते भी मत सुनो।
सुन रहे हो लेकिन आप उसमें कुछ गौर नहीं कर रहे हो। अच्छा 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 कर रहे हो, लेकिन आप कुछ और सोच रहे हो अपने अंदर। तीसरी चीज़ कि आप परिवर्तन करो उस व्यक्ति को, अगर शक्ति है तो। ये करना कैसे, आप इसको आप ब्रह्म कुमारी में आकर के सीख सकते हैं बहुत आसानी से। इसके साथ ओम शांति।